इसी बीच कुछ कॉंग्रेस नेता ऐसे हैं जो बगावती सोर लापते हुए दिखाई दे रहे हैं इसी बीच आपको बता दे कि कॉंग्रेस नेता जगदी शर्मार का कहना है कि इस समय कॉंग्रेस जो प्रदर्शन कर रही है वो सही तरीके से नहीं कर रही है और इस पे उसे म मुद्दों पर कॉंग्रेस ने घेरने की योजना बनाई है पहला तो अगनीपत स्कीम जो भारती जंता पाटी लाई है केंदर सरकार लाई है और दूसरा जिस तरीके से लगातार चार दिन राहूल गांदी को लगातार आज बुलाया गया है उस विशे पर बातचित करेंगे और उसको सामने रखकर राहूल गांदी से पूस्ताच की जाएगी क्या लगता है क्या हो दिए सबसे पहले तो मैं बताना चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी दिल्ली के जो कांग्रेस के नेता है वो चार दिन से जेल भरो आंदोलन करे थे और बहुत अच्छा चल रहा था आज जनतर मंतर पर लाकर गुम्रा करा जा रहा है कही ना कहीं कांग्रेस में भी कुछ वीविशन है जो मोधी का साथ दे रहे हैं अगर आज अच्छा होता हम सब मोधी का गेराओ करते क्योंकि हमें तो मोधी तंग कर रहा है न मोधी 17 देश को नोजवान को किसान को महिला क बड़े बड़े चीफ कमांडर बैटे टीवेफ भासन दे रहे हैं कि ये सांतीपत ठीक है अरे अगर ठीक है तो सबसे पहले आप पे लाग होना चाहिए चार साल की बात आप सब रिजाएं दो ने लोगों को आने दो उनको मुखा दो जब आपको पता लग जाएगा कि पार ने साधत दी है पिता खोदिया दादी खोदी और आज इन पर भी खत्रा है इनकी भी सुरक्षा टाली है और जो पार्टी जो गांदी परिवार आनंद मुहंद आनंद भावंदान दे सकती है हजारो करोड का वो क्या 90 करोड की चोरी करेगी सरामानी चाहिए जो हजार करोड लेके लूट के चले गया है मालिया जैसे मोदी के निरो मैंसे जैसे दो उनसे कह रहे हैं पांस परसंट दे दो दो अरे बड़े दुखी बात आप देश को कहाने जा रहे हैं मोदी जी सही मायने में देश को खत्रा आप से होगा है हमें पाकिस्तान से खत्रा नी हमें स्रीलंक से खत्रानी हमें किसी से खत्रानी खत्रा इस देश को सरब मोधी जी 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 होगा है और अपने खत्रे को बचाने के लिए भाई से भाई को लड़ा रहे हैं एक दूसरे को बिढ़ा रहे हैं रन नीतीpenतल दिये मड़म हर आदमी यूआ किशान महिला मर्दूर हर आदमी दुखी है परिशान है पर ये मोदी जी को समझ नहीं आ रहा अगर कांग्रेस पार्टी मोदी जी का गहराओ करेगी तो उनको समझ मैंगा अन्य था ये दुख देख नहीं पड़ेंगे पुरी साब ने कहा था कि दो टुक बात बोल दी कि उन्होंने कि ये जो योजना है अगनीपत स्कीम ये वापस नहीं होने वाली स्कीम देखे देश का यूआ जितना भी जवान है जो देश के लिए साहध्या देता है इनको माप नहीं करेगा ये गद्दार के रूप में आग जानते हैं गुम्रा करना जानते हैं वह नोजवान जो सुबह साहं वर्जिस करता दोड़ता है कि मैं देश के लिए जान दूँगा क्या इस अगनीपत से जान देगा कभी यूद्शिडगा तो भाग लेगा उनके अपसरों को भी मारेगा दो साल में नोकरी कर गया यूद खरहे हैं कहां Anfang के डोक्टर डोक्टर बनके लूट रहे देश को पतानेilaag को तंक से तो बचाना है मैं तो क्यादिया रहा दिख आती है और ऑर देश बैशने और हमारा दरमों की रक्षा करना हुआ कि यहाँ हदे हुआ ऑनको बचाना है, हम तो पुलिस ने खर्ई में बंद करती है, थानों में बंद करती हैं, मोल तो विजे फिछ भी खराब कर रही है, अपने फो जी बड़े बड़े अबसे गूम्रह कर रही है, मूरक थोड़ी आ ह् देखना हम मोदी जी की यहीं से उल्टी गिंती चुरूँ है और दोजार जो चोबिस के मुंगेरी लाल के से अपने देख रहे हैं किसान महिला मजदूर नोजवान वैपारी कोई इनको माप करने वाला नहीं और बाहर का रास्ता दिखाएगा हमार साथ बातचीत करने के लिए कॉंग्रेस के नेता जग्दी शर्मा जिनका साफ तौर पे कहना है कि जब तक अगनीपत स्कीम जो है वो वापस के अंदर सरकार नहीं ले लेती है इसी तरीके का जो सत्यक्राय है वो जारी रहेगा और साथ ही जिस तरीके से एडी को बुला एडी जो लगाता राउल गांदी को बुला रहे है उस पर भी जग्दी शर्मा ने अपने प्रतिक्रिया दिया और आज सत्यक्राय 2.0 जो है वो दिल्ली के जंतर मंतर पर चला है और कल भी जंतर मंतर पर कॉंग्रेस का सत्यक्राय जारी रहेगा जेके 247 यूज के लिए दि लिए और कॉमार के लिए